नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और मैं हूं आपके साथ ज्योति सिन्हा। देखिए, बिहार में सीट शेयरिंग हो चुका है, एनडीए ने सीट शेयरिंग कर दिया है। ऐसे में अब चिराग पासवान को जहां पांच सीटें दी गई हैं तो वहीं पशुपति पारस के हाथ एक भी सीट नहीं लगी है। अब ऐसे में ये सवाल उठ रहा है कि क्या पशुपति पारस बागी बन जाएंगे। बता दें कि पारस ने पहले ही कहा था कि उन्हें हाजीपुर सीट से चुनाव लड़ना है, तो वहीं हाजीपुर सीट लगातार विवाद का वजह बना हुआ था। चिराग पासवान भी इसी सीट से दावेदारी ठोक रहे थे और इधर पारस भी इसी सीट से दावेदारी ठोक रहे थे। वहीं चिराग पासवान को पहले ही एनडीए की तरफ से आश्वासन दिया गया था, तो वहीं अब बता दें कि एनडीए ने जब सीट शेयरिंग की तो फिर अब ये साफ कर दिया कि चिराग पासवान ही हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। ऐसे में अब जब पारस इसे लेकर के नाराज हो सकते हैं तो चिराग पासवान ने बड़ी बात कह दी है। चिराग पासवान ने पशुपति पारस को लेकर ये कहा कि पशुपति पारस उनके परिवार के वरिष्ठ में से हैं, उनके पिता के बाद परिवार में कोई बड़ा है तो वो उनके चाचा पशुपति पारस हैं। इतना ही नहीं, चिराग पासवान ने ये भी कहा कि मैंने और nitish kumar ने जो सीटों का बलिदान दिया है वो इसलिए दिया ताकि पीएम मोदी एक बार फिर से देश की जनता के लिए सामने आ सके और देश की जनता के हित के लिए फिर से वो प्रधानमंत्री बन सके। चिराग पासवान ने आगे क्या कुछ कहा है, चलिए आपको बताते हैं। आपको बता दें कि माना जा रहा है कि एनडीए में पशुपति पारस की आरएलजेपी को एक भी सीट नहीं मिलने के बाद अब वो बड़ा फैसला ले सकते हैं, जिस पर उनकी पार्टी के मंथन भी शुरू हो चुकी है। वहीं पशुपति पारस केंद्रीय मंत्री के पद से अगले एक से दो दिन में इस्तीफा दे सकते हैं। आज सीएम nitish kumar से पारस मिल सकते हैं। वहीं पटना में ही आगे की रणनीति का ऐलान भी कर सकते हैं। बता दें कि एनडीए में हुए सीट बंटवारे में भाजपा सत्रह, जदयू सोलह तो चिराग पासवान के नेतृत्व वाली लोजपा रामविलास को पांच सीट दिए गए हैं। वहीं दो अन्य सहयोगी हिंदुस्तान आवाम मोर्चा और राष्ट्रीय लोक मोर्चा को एक एक सीट मिली है। सीटों के नाम भी घोषित कर दिए गए हैं।